हेलो ऑल, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे हो। तो गाइस आज की जो रीडिंग है वो हम करने वाले हैं कि वो आपसे Kya Kehna Chahte Hain, ठीक है। सो इस टॉपिक पे हमारी आज की ये रीडिंग रहने वाली है, वो आपसे Kya Kehna Chahte Hain, ठीक है। तो देखेंगे हम कि आपके पर्सन आपसे Kya Kehna Chahte Hain, उनके दिल की बात क्या है आपके लिए, क्या आ, क्या कुछ वो आपसे अपने दिल की बात शेयर करना चाहते हैं जो कि वो बोल नहीं पाते हैं, ठीक है। और आप चाहते हो कि वही आपसे बोले, है ना, यानी कि आप उनके मुंह से सुनना चाहते हो लेकिन वो बोल नहीं पाते हैं कहें तो, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये मुझे दिख रहा है और दिख क्या रहा है, मैं जो है इस टॉपिक पे ही रीडिंग करने वाली हूँ और यही टॉपिक अचानक से मेरे माइंड में आया कि नहीं इसी टॉपिक पे रीडिंग करनी चाहिए, ठीक है। तो मैंने आज का जो टॉपिक है यही चूज़ किया है। सो I hope ये टॉपिक आपको पसंद भी आएगा और रीडिंग भी आप सबके साथ रेजोनेट करेगी। तो चलो रीडिंग स्टार्ट करते हैं। सो, यहाँ पे मैं जनरल रीडिंग कर रही हूँ, ठीक है, और आपको देखना होगा कि आपसे कौन सी बातें रेजोनेट कर रही हैं कौन सी नहीं। अगर जो नहीं कर रही हैं उसको छोड़ दें किसी और के लिए, ठीक है। बाकी बाकी क्या करना है, जो रेजोनेट करती है उसको लेना है सिर्फ, ठीक है ना। तो चलो रीडिंग स्टार्ट करते हैं आपकी। Okay, so please universe guide me. पहले मैं ऑरिकल कार्ड से देखूंगी कि आपके पर्सन आपसे Kya Kehna Chahte Hain और उसके बाद आ, मैं दूसरे डेक से देखूंगी, Tarot के द्वारा देखूंगी, ठीक है। तो चलो, please universe guide me, please universe guide me, please universe guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं उनके पर्सन इनसे Kya Kehna Chahte Hain, please guide me, please universe guide me, please guide me, please guide me, please universe please guide me, please guide me, please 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 guide me, please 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 guide me. मेरे पास टू कार्ड्स हैं, सो टू कार्ड्स मैं नहीं लेती हूँ, आपको जैसा कि पता है। चलो please universe guide me, please please guide me, please universe guide me. यहाँ पे अथॉरिटी का कार्ड है, ओके। वो आपसे Kya Kehna Chahte Hain, तो पहला कार्ड मेरे पास अथॉरिटी का कार्ड है और कार्ड देखते हैं। Okay, wow, love beginnings, very nice. और कार्ड देखते हैं, please guide me, please guide me, please universe please guide me. So यहाँ पे मेरे पास एक ही कार्ड है, ओके। हम्म, चलो और देखते हैं cards. Please guide me, Please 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 guide me, please universe, please guide me. Patience, okay, patience. <laughs> चलो और देखते हैं cards. Please guide me, please guide me, please please guide me. यहाँ पे जो सेकेंड मेरे पास कार्ड आया है, लास्ट कार्ड मेरे पास मोमेंट चॉइसेस एंड डिसीजंस का कार्ड आया है, ठीक है। Wow, spiritual union, bottom of the deck. So पहले मैं इस डेक को यानी कि इस कार्ड को एक्सप्लेन करना चाहूँगी आपके सामने, ठीक है। <clears throat> तो आपके पर्सन आपसे क्या कहना चाहते हैं, ठीक है, जो कह नहीं पाते हैं, आपको ये जानना है ना अपने पर्सन के बारे में। तो यहाँ पे जो मुझे दिख रहा है, पहले जो कार्ड्स मुझे बॉटम ऑफ the deck आया है वो मुझे बता रहा है कि आपके पर्सन, ठीक है, आपके पर्सन जो है यानी कि आपका और आपके पर्सन के साथ मुझे बहुत ज़्यादा कनेक्शन जो है ना, यहाँ सोलमेट कनेक्शन या कहें तो ट्विन फ्लेम कनेक्शन दिख रहा है। आपका आपके पर्सन के साथ ट्विन फ्लेम कनेक्शन हो सकता है या सोलमेट हो सकता है, आप दोनों एक दूसरे के सोलमेट हो सकते हो, ठीक है ना। और यहाँ मुझे ये भी दिख रहा है कि आपके पर्सन आपके पर्सन आपसे ये कहना चाहते हैं कि अब ये दूरियाँ बर्दाश्त नहीं होती हैं, अब ये चीज़ें जो है ना बर्दाश्त नहीं होती हैं, यानी कि ये जो हम दोनों के बीच में दूरियाँ आ गई हैं किसी कारणवश, ये अब बर्दाश्त नहीं होती है। तो अब क्या करना है, अब मुझे जो है ना अपने आ, किसी भी कारण कारण से आप दोनों अलग हुए हो, तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि आपके पर्सन कहना चाहते हैं कि हम फिर से एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, यानी कि मैं एक फिर से न्यू बिगनिंग चाहता हूँ तुम्हारे साथ, यानी कि bottom of the deck, sorry sorry sorry, okay. तो ये कार्ड मुझे यही बता रहा है कि आपके पर्सन जो है ना आपके साथ न्यू बिगनिंग चाहते हैं। ये आपके फ्रेंड्स की हेल्प ले सकते हैं, आपके फैमिली मेम्बर में से किसी की किसी से इनकी आ, आपके पर्सन की जान पहचान है, तो ये उसकी भी हेल्प लेकर के चाहते हैं कि रियूनियन हो। तो ये आपसे ये कहना चाहते हैं कि मैं किसी की भी हेल्प लूँ, ठीक है, मैं किसी की भी हेल्प लेकर के तुम्हारे पास कांटेक्ट करना चाहता हूँ, तुमसे बात करना चाहता हूँ, तुम तुम तुम्हारे साथ जो है ना इस रिलेशनशिप में मुझे आगे बढ़ना है, ठीक है, और तुम सिर्फ मेरी हो और मैं सिर्फ तुम्हारा, ये भी इस पर्सन का कहना है, ठीक है। यहाँ पे आ, मुझे ये भी दिख रहा है कि <laughs> शायद यहाँ पे दोनों ने आ, दोनों की दोनों के चेहरे जो है ना एक दूसरे से काफ़ी मिलते जुलते होंगे, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा।
और यहाँ पे आ, मुझे ये भी दिख रहा है कि आप लोगों में बहुत बहुत कुछ सारी चीज़ जो है ना एक जैसी होंगी, यानी कि लगभग लगभग बराबर होंगी। मतलब कि होता है ना कि हमारी सोच और आपके पर्सन की सोच एकदम मतलब कि इक्वल लगता है कि हाँ जैसे मैं सोच रही हूँ वैसे ही मेरा पर्सन भी सोच रहा है, ठीक है। तो ये क्वालिटी भी मुझे दिख रही है, ओके। तो यहाँ पे जो कार्ड है मेरे पास ये आ, मुझे बता रहा है कि आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं आपसे कि हाँ इनके पास जो है ना, इनके पास कहें तो इनके पास ज़िम्मेवारियाँ हैं। तो ये आपसे कहना चाहते हैं कि देखो मेरे पास बहुत सारी ज़िम्मेवारियाँ हैं, ठीक है, मेरे कंधे के ऊपर बहुत सारी ज़िम्मेवारी है क्योंकि मैं घर का बड़ा बेटा हूँ, बड़ी बेटी हूँ, या फिर कहें तो मैं ही अपने घर का परिवार का सारा खर्च या फिर जो भी मेंटेनेंस है वो सब मैं करता हूँ। तो मुझे उस चीज़ का भी है कि मतलब होता है ना कि हाँ मुझे एक अथॉरिटी, यानी कि कहे तो पूरी तरह से इनके पास अथॉरिटी है, यानी कि आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं कि मुझे उस अथॉरिटी को चलाना है, ठीक है, यानी कि जो अथॉरिटी मुझे मिली है उसको मैं खोना नहीं चाहता, ठीक है, अपना फ़र्ज़ जो है मैं उसे निभाना चाहता हूँ या चाहती हूँ, तो उसको छोड़ के मैं आपके सामने नहीं आ सकता, यानी कि अपने रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को छोड़ करके मैं यहाँ पे नहीं आ सकता। तो यहाँ पे इस पर्सन का ये भी है। और यहाँ पे मुझे ये भी दिख रहा है कि आपके पर्सन जो है ना यहाँ पे, ओके, सो आपके पर्सन मुझे यहाँ दिख रहे हैं कि थोड़ा ईगो भी है इनमें, और ये ये, ये भी जानते हैं, ये भी कहना भी चाहते हैं कि आ, ये पर्सन ये कहना चाहते हैं आपके लिए भी, ये हो सकता है कि आपकी एनर्जी है, हो सकता है कि आप ही बहुत आ, काम करने वाले हो या आपके ऊपर बहुत सारी जिम्मेवारियाँ हो, है ना, और आप उसका हैंडल कर रहे हो, तो यहाँ पे आप बहुत लाइफ में सफ़र कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पर्सन यही कहना चाहते हैं कि तुम्हारे में वो क्वालिटी है, एक लीडरशिप की क्वालिटी, तुम किसी को भी हैंडल कर सकते हो, तुम किसी भी भी चीज़ को एकदम बहुत अच्छे से संभाल सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे आप में बहुत ही, यहाँ पे आपके पर्सन ये भी कहना चाहते हैं कि आप में जो है ना वो जीतना है, ठीक है, यानी कि आप में वो जीत की एक, कहते हैं ना कि आपको हारना पसंद नहीं है, आपको जीतना पसंद है। तो आपके पर्सन आपसे ये कहना चाहता है कि तुम कभी हार नहीं मानने वाले हो, कितनी भी मुश्किलें आएँ, कितनी भी कुछ चीज़ें हिला के रख दे तुम्हें, लेकिन तुम हिलने वाले नहीं हो, तुम इमोशनली मेंटली बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग हो, ठीक है। और ये बातें मुझे बहुत अच्छी लगती हैं तुम्हारे में।
और आ, मुझे आ, दिख रहा है कि ये पर्सन चाहते कहना चाहते हैं आपसे कि जो आ, जिस कदर तुम आ, किसी को ट्रीट करते हो या करती हो तो ऐसा लगता है जिसमें जैसे तुम्हारे में कितना सारा ज्ञान भरा हुआ है, सारे संसार का ज्ञान भरा हुआ है तुम्हारे में। तो यहाँ पे ये पर्सन ये भी कहना चाहते हैं कि हो सकता है कि आप लोग टीचर आप टीचर हो या फिर आपके पर्सन ही टीचर हो, है ना। तो यहाँ पे ये दिख रहा है और यहाँ पे यही दिख रहा है कि यहाँ आ, आ, मैं आ, क्या कहूँ, मुझे लगता है कि शायद ये एनर्जी आपकी हो सकती है, यानी कि थोड़ा सा ईगो वाला या कहें तो अपने रुतबे का थोड़ा सा जो है ना एक रहता है ना कि हाँ मैं ये हूँ तो हूँ, तुम क्या कर सकते हो, है ना। तो ये वाली एनर्जी भी हो सकता है कि आपकी हो या फिर आपके पर्सन की एनर्जी हो। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि ये पर्सन चाह कहना चाहते हैं आपसे कि थोड़ा सा जो है ना अपना ईगो <laughs> कंट्रोल करके रखो और मतलब दूसरे को लिए ईगो ईगो रखो, मैं ये नहीं कह रहा या नहीं कह रही, लेकिन मेरे लिए तो कम से कम वो मत रखो ना, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए अलग हूँ, ठीक है, मैं तुम्हारी लाइफ में अलग हूँ, क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता हूँ और मैं प्रोटेक्टिव भी बहुत हूँ तुम्हारे लिए। मैं आ, मैं फ्रेंड्स की हेल्प लेकर के भी कई बार मैं तुमसे मिला हूँ और आगे भी मिलना चाहता हूँ, तुमसे बातें करना चाहता हूँ, अपने इस रिलेशनशिप में जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट करना चाहता हूँ और फिर से मैं एक न्यू बिगनिंग करना चाहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे पहला ही कार्ड जो है मेरे पास बहुत ही खूबसूरत कार्ड आया है। एक तो न्यू बिगनिंग है और ऊपर से ये अथॉरिटी का कार्ड है जो कि बहुत ही प्रोटेक्टिव पर्सन को मुझे दिखा रहा है कि बहुत ही ज़्यादा आप प्रोटेक्टिव भी हो। और यहाँ पे आ, मुझे ये दिख रहा है कि काफ़ी पॉजिटिव एनर्जी में है आपके पर्सन। आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं कि शायद आप भी पॉजिटिव बहुत हो उनको लेकर के, यानी कि वो आपकी लाइफ में आ जाएंगे, आपको ऐसा विश्वास है, ठीक है। आपके अंदर एक एक कहें तो आपको लगता है कि हाँ वो आएगा ही आएगा, ठीक है, कोई कुछ भी बोले लेकिन मुझे भरोसा है कि वो आएगा मेरे पास तो आएगा, ठीक है। तो आप जो है ना यहाँ पे इमोशनली लव तो करते ही हो। आपके पर्सन ये भी कहना चाहते हैं कि तुम फिज़िकली भी बहुत स्ट्रांग हो और इमोशनली भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो, फिज़िकली भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव हो और मेंटली तो तुम्हारा है ही, तो तुम कितनी स्मार्ट हो या फिर कहें तो कितनी इंटेलिजेंट हो ये मुझे बहुत अच्छे से पता है। तो ये पर्सन आपसे यही कहना चाहते हैं, मतलब आपकी खूबियों के बारे में ही ये पर्सन जो है ना बताना चाहते हैं आपको, ठीक है। तो यहाँ पे ये ये भी बताना चाहते हैं कि आपके जो आइडियाज़ होते हैं, कभी-कभी हो सकता है कि आपने उनको कुछ आइडियाज़ दिया होगा, कुछ गिफ्ट्स दिया होगा जो कि बहुत ही बेहतरीन होगा, तो उसके बारे में भी ये आपसे बात करना चाहते हैं कि जो जो तुम्हारे दिमाग में वो आइडियाज़ आते हैं, ठीक है, जो तुम्हारा गोल है, जो तुम कुछ जो है ना एक एक नए तरीके से करना चाहती हो या चाहते हो, वो मुझे बहुत पसंद है। तुम्हारा नया नया आइडिया, और वो आइडिया जो एकदम सक्सेसफुल हो जाता है, जब इम्प्लीमेंट करो ना तो सक्सेसफुल हो जाता है। तुम आ, मुझे पॉजिटिव वाइब्रेशन देती हो, पॉजिटिव वाइब देती हो या देते हो, तुम्हारी वजह से ही मैं इतना अपनी लाइफ में आगे हूँ या कहें तो मैं इतना पॉजिटिव रह पाता हूँ, ठीक है। तो ये पर्सन आपसे ये भी कहना चाहते हैं क्योंकि साथ दोनों का होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे क्या है, सोलमेट कनेक्शन है या ट्विन फ्लेम कनेक्शन है, तो आप दोनों का साथ, ठीक है, आप दोनों के साथ की वजह से यहाँ पे आ, ये पर्सन और आप दोनों ही यहाँ पे एक दूसरे को हील करते हो या कहें तो पॉजिटिव फील करते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये है, और यहाँ पे इस पर्सन को रियलाइज़ भी हो रहा है आपकी कमी, आपके साथ जो टाइम इन्होंने बिताया है, ठीक है, उस टाइम को ये बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये है, और मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग एक दूसरे को मिरर भी करते होंगे, ठीक है। यहाँ पे जो है ना, ऐसा लगता है ना जैसे कि वो हमारी लाइफ से जुड़ा हुआ है, आपको महसूस होता होगा या फिर आपके पर्सन को ही महसूस होता होगा, क्योंकि यहाँ कनेक्शन ट्विन फ्लेम का भी है। तो यहाँ पे एक दूसरे को मिररिंग करना जो है ना, यहाँ पे मुझे दिख रहा है। और देखो अगला जो कार्ड है वो ये बता रहा है, आपके पर्सन आपसे ये कहना चाहते हैं कि देखो यहाँ पे फाइनेंशियली मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, बहुत ही ज़्यादा मेरे फाइनेंस कहें या फिर मेरे जो भी सिचुएशन है ना वो सही नहीं चल रही है, और इस वजह से मैं बहुत ज़्यादा परेशान रहता हूँ अपनी लाइफ में। आ, पैसों की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है और यहाँ पे मेरी लाइफ भी सही नहीं चल रही है। तो ये पर्सन आपसे यही कहना चाहते हैं कि इनकी लाइफ बिल, बिल्कुल सही नहीं चल रही है और इनको क्या करना चाहिए इनको खुद पता नहीं चल रहा है। तो यहाँ पे आपके गाइडेंस की ज़रूरत है इनको, आपके पर्सन को ऐसा फील हो रहा है कि इनको आपकी गाइडेंस की ज़रूरत है, ठीक है। इनको ऐसा लगता है कि शायद आ, मेरे पास नॉलेज कम है जिसकी वजह से आ, मुझे ये सारी सिचुएशंस को फेस करना पड़ रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये भी मुझे दिख रहा है इनकी लाइफ में थोड़ी जो है ना प्रॉब्लम चल रही है, पैसों की प्रॉब्लम ज़्यादा चल रही है, या फिर इनकी शादीशुदा लाइफ भी अच्छी नहीं चल रही है। शादीशुदा अगर है ये पर्सन तो इनकी शादीशुदा लाइफ अच्छी नहीं चल रही है। तो यही आपसे ये कहना चाहते हैं कि मैं उस सबसे जो है ना परेशान हूँ और उनको चेंज, उनके चेंजेस होने का वेट कर रहा हूँ, मैं उनके बदलाव का वेट कर रहा हूँ कि कब ये बदलाव हो और यहाँ पे मैं सही हूँ, ठीक है। तो थोड़ा सा जो है ना यहाँ पे ये हो सकता है कि इनकी इनकी यहाँ पे तबीयत भी मुझे सही नहीं दिख रही है इस पर्सन की, क्योंकि टेंशन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो ये आपसे यही कहना चाहता है कि मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ अपनी निजी ज़िंदगी को लेकर के। तुम्हारे लिए तो मैं पॉजिटिव हूँ, तुम मुझे पॉजिटिव फील कराते हो या कराती हो, ठीक है।
तो यहाँ ये है और यहाँ पे पेशेंस का कार्ड है, देख रहे हो। मुझे लगता है कि रीडिंग ज़्यादा ही लंबी ना हो जाए। <laughs> तो यहाँ पे पेशेंस का कार्ड है। तो मुझे कार्ड्स बता रहे हैं कि आपको, आपने जैसे कि पेशेंस रखा है, ठीक है, आपने अपने पर्सन के लिए बहुत पेशेंस रखा है और यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि शायद आपने प्लानिंग भी की है कुछ, ठीक है। यहाँ अपने पर्सन से मिलने के लिए बहुत ही ज़्यादा पेशेंस और प्लानिंग मुझे दिख रहा है। और यहाँ मुझे ये भी दिख रहा है कि आपके पर्सन का जो है ना कुछ अलग सा ही दिख रहा है। यहाँ ऐसा लग रहा है ना जैसे कि होता है ना कि हाँ हम एक बार में ही पूरा प्रेम दिखा देंगे कि हाँ चलो मैं तो तुमसे इतना प्यार करता हूँ, है ना। तो ये वाले भी एनर्जी है। ये पर्सन आपसे यही कहना चाहते हैं कि जिस कदर तुमने डील किया है, जिस तरह तुमने एडजस्ट किया है मुझे या फिर इस सिचुएशन को, वो मुझे बहुत बहुत अच्छा लगा। मैं तुमसे बहुत इम्प्रेस हुआ जब तुमने मुझसे मुझे उस उस आ, समय संभाला जब मेरे पास कोई नहीं था, ठीक है। तो आपने उनको बैलेंस करना भी सिखाया है। यही पर्सन आपसे कहना चाहते हैं कि आपने उनको हैंडल करना यानी कि बैलेंस करना भी सिखाया है। आप आपसे उन्होंने बहुत कुछ सीखा है, ये पर्सन आपसे ये कहना चाहते हैं। और यहाँ पे आ, मुझे ये भी दिख रहा है कि शायद आ, यहाँ पे <laughs> शायद यहाँ पे जो है ना सिचुएशन कुछ थोड़ी सी जो है ना यहाँ पे मुझे कोई ऐसा पर्सन बहुत ही मासूम दिख रहा है, चाहे आप हैं या फिर आपके पर्सन है, दोनों में से कोई एक पर्सन काफ़ी कंफ्यूज दिख रहा है। पता नहीं ये कंफ्यूजन क्यों है, जबकि आप अपने पार्टनर के साथ ही हो, ठीक है, आप अपने पार्टनर के साथ ही हो और यहाँ पे कंफ्यूजन भी है, ठीक है, बहुत ही मासूमियत के साथ कंफ्यूजन है थोड़ी सी जो है ना यहाँ पे मुझे दिख रही कि मासूमियत का भी कुछ यहाँ पे आ, कई लोग फ़ायदा उठा लेते हैं आपका, है ना। तो यहाँ पे आ, ये भी मुझे दिख रहा है। और यहाँ पे आ, हमेशा जो है ना आप कुछ ना कुछ सीखते हो। मुझे लगता है कि आप अपना अपने ग्रोथ पे भी वर्क कर रहे हो, यानी कि अपने आप पे अपने सोल को ग्रोथ करने के लिए वेट कर रहे हो, सोल का सोल के ग्रोथ होने का भी वेट कर रहे हो, यानी कि कहें तो अपने आप पे वर्क कर रहे हो आप, ठीक है, मेडिटेशन वगैरह कर रहे हो, खुद को हील करने की कोशिश कर रहे हो। सो आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं आपको कि आप इसी तरह ज़िंदगी में आगे बढ़ो, जिस कदर आप बढ़ रहे हो, जिस तरह किसी दूसरे के दुख को देख करके आप दुखी हो जाते हो और उसे एक बहुत ही खूबसूरत सा सजेशन देते हो, ठीक है। तो आपके पर्सन तो आपसे यही कहना चाहते हैं, कितना खूबसूरत मैसेज है इनका। और मुझे ये दिख रहा है कि यहाँ पे इस पर्सन के पास देखा जाए तो चॉइसेस कह सकते हैं या कहें तो इनके पास अलग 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 आपके लिए एक्शन लेना चाहते हैं ये पर्सन। अभी जैसा कि नो कांटेक्ट में बहुत सारे लोगों के पर्सन है नो कांटेक्ट में, और नो कांटेक्ट में होने की वजह से आप जो है ना बातें नहीं कर पा रहे हो अपने पर्सन से, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपके पर्सन भी आपसे बातें करना चाहते हैं और जिस कदर आप बात करना चाहते हो। तो यहाँ पे ये पर्सन मुझे दिख रहा है कि वो उस पल का इंतज़ार है, ठीक है, इस पल का इंतज़ार है आपके पर्सन को, यानी कि जब आप लोग मिलो। लेकिन ये पर्सन थोड़ी डिसीज़न लेने में जो है ना थोड़ा सा जो है ना हिचक रहे हैं या कहें तो परेशानी हो रही है, ये डील नहीं कर पा रहे हैं। तो मुझे तो दिख रहा है कि ये पर्सन आपसे कहना चाहते हैं कि मैं कोई डिसीज़न लेना चाहता हूँ, मैं तुम्हारे लिए डिसीज़न लेना चाहता हूँ, एक्शन भी लेना चाहता हूँ, लेकिन ले नहीं पा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देख रहे हो ना, पेशेंस एंड प्लानिंग का कार्ड है मेरे पास, अगला कार्ड। ये कार्ड तो मैंने बताया ही था आपको। तो यहाँ पे जो कार्ड है वो बता रहा है कि आ, मैं डिसीज़न ले करके जो है ना तुम्हारे पास आना चाहता हूँ और तुम्हारे लिए ही जीना चाहता हूँ, तुम्हारे साथ ही जीना चाहता हूँ। तो आपको क्या करना होगा, ये पर्सन कहना चाहते हैं कि आपको थोड़ा पेशेंस रखना होगा, मुझे प्लानिंग करनी है। जैसे ही मैं प्लानिंग कर लेता हूँ कि मुझे चीज़ें ऐसे ऐसे करनी हैं, ठीक है, यानी कि इम्प्लीमेंट ऐसे ऐसे करना है, तब जाके मुझे इस रिलेशनशिप में सक्सेस मिलेगी, तब जो है ना ये पर्सन आपके करीब आना चाहते हैं, ठीक है, यानी कि रियूनियन चाहते हैं ये पर्सन। ये ये भी कहना चाहते हैं कि तुम मेरा वेट करो, मूव ऑन करने की ज़रूरत नहीं है, मेरा वेट करो, आ, मैं तुम्हारे पास आऊँगा, तुम्हारे साथ आऊँगा, तुम तुम जो है ना, तुम और मैं बस, और कोई नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे ये पर्सन रियूनियन भी चाहते हैं, ये चाहते हैं कि हाँ जल्द से जल्द जो है ना इस रिलेशनशिप को बढ़ाया जाए और इस रिलेशनशिप में जो है ना यहाँ पे सक्सेस को पाया जाए, ठीक है। तो सक्सेस मुझे दिख रहा है कि इस रिलेशनशिप में तो आप दोनों को सक्सेस मिलेगी ही, क्योंकि ये चाहते हैं कि हाँ आ, हमने इतना जो टाइम एक दूसरे के बिना काटा है या कहें तो इतना अलग रहे हैं एक दूसरे को बिना आ, कोई खोज, बिना कोई खबर के। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं कि ये जो टाइम है ना, ये जो टाइम है ना, आ, मैं तुम्हारे साथ बिताना चाहता हूँ और अपनी लाइफ टाइम बिताना चाहता हूँ। ऐसा नहीं कि आया और चला गया, है ना, तो वो नहीं, मुझे अपने रिलेशनशिप में सक्सेस चाहिए। तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि यही आपके पर्सन जो है ना आपसे कहना चाहते हैं। सो मैंने बहुत जल्दी जल्दी बोला है <laughs> मुझे लगता है। सो गाइज़ यही रीडिंग ख़त्म करते हैं क्योंकि रीडिंग बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, है ना। सो, ये रही आपकी रीडिंग। सो, जिनको भी मुझसे पर्सनल रीडिंग लेनी है व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको सारी डिटेल्स दे दी जाएंगी पर्सनल रीडिंग से related. So thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। बाय।